फाइनली गाइस जितने भी स्टूडेंट ने BTEUP के लिए री एवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई कर लिया है, तो फाइनली सभी स्टूडेंट के लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर BTEUP री एवोल्यूशन का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा और इसमें हमारे कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं। तो फाइनली गाइस आज की वीडियो में हमने फाइव इयर्स का डाटा एनालाइज किया है, जिसके बेस पे हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर में आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं और ऐसे कौन से स्टूडेंट हैं किनको बैक से हटाया जाएगा। गाइस सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार बैक की फीस सॉरी री चेकिंग की जो फीस होती है इसे काफ़ी कम कर दिया गया था। इसकी वजह से भारी मात्रा में आवेदन आए हैं, काफ़ी छात्रों ने अपना नंबर बढ़ाने के लिए री एवोल्यूशन फॉर्म को अप्लाई किया है। गाइस इससे क्या होता है ना, बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनको बैक आई थी, इसकी वजह से री एवोल्यूशन फॉर्म को अप्लाई किया था, और बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जिनको कम नंबर मिलने की वजह से री एवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई किए हैं। तो ऐसे में गाइस सभी को इंतजार है कि उनका रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा और री एवोल्यूशन का रिजल्ट कैसा आ सकता है, इसमें कितने नंबर आपके बढ़ सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले बता दें कि आज की डेट में BTEUP ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है, जहां पे गाइस आपको बताया जा रहा है प्रोविजनली संबद्धता विस्तार के संबंध में। तो गाइस अगर आपने इसके बारे में नहीं जाना है तो मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे गाइस कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए हैं जिसे आप जान सकते हैं। यहाँ पे लास्ट डेट क्या है इसको भी आप चेक करके अपना प्रोविजनली जो आपका होता है इसको आप पूरा कर पाएंगे। अब गाइस मेन मुद्दे पे बात करते हैं कि आखिर में आपका री एवोल्यूशन का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो गाइस अगर हम पिछले ईयर्स की बात करें तो पिछले ईयर्स में जो आपका री एवोल्यूशन का रिजल्ट आया था 29 दिसंबर को आया था। अब गाइस बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनको शॉकिंग लगेगा कि इतना लेट रिजल्ट कैसे आ सकता है। तो गाइस पिछले ईयर्स ऐसा ही हुआ था कि आपका जो रिजल्ट था डिले आया था, लेट आया था। तो ऐसे में गाइस मोस्टली चांस इस बार भी हैं कि आपके जो रिजल्ट होंगे डेफिनेटली डिले आएंगे, लेट आएंगे। अब गाइस सेकेंड मुद्दे पे बात करते हैं कि आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले कि आपको बता दें कि पिछले ईयर्स में क्या हुआ था। पिछले ईयर्स में टोटल 50% बच्चों ने री एवोल्यूशन के लिए फॉर्म को अप्लाई किया था, लेकिन गाइस जो आपको बेनिफिट मिला था मात्र 10% बच्चे ऐसे थे जिनको बेनिफिट मिला था और टोटल 40% बच्चे ऐसे थे जिनको जिनका एक नंबर भी नहीं बढ़ा था। ये गाइस पिछले ईयर्स का आंकड़ा है। लेकिन गाइस अगर हम उससे पिछले ईयर्स के आंकड़ा में जाए, 2022 वाले आंकड़ा में जाएँ, तो गाइस क्या होता है कि 2022 में टोटल 60% बच्चों ने री एवोल्यूशन के लिए फॉर्म को अप्लाई किया था और गाइस 2023 में 50% बच्चों का नंबर बढ़े थे, चाहे एक नंबर बढ़े थे, चाहे दो नंबर बढ़े थे, चाहे तीन नंबर बढ़े थे। लेकिन गाइस इस ईयर्स क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है तो आपको बता दें क्या होता है गाइस कि आपने इस बार क्या हुआ, आपका जो रिजल्ट आया था जब बीटीयूपी री एवोल्यूशन सॉरी आपका जो मेन रिजल्ट आपका जब आया था इवन सेम का, तो उस रिजल्ट में काफ़ी आपको शॉकिंग, मतलब कि काफ़ी रिजल्ट शॉकिंग रहा था। बहुत से बच्चे ऐसे थे जिनको बैक आई थी, तो सभी बच्चों ने मिलकर धरना किया, प्रदर्शन किया, जिससे गाइस क्या बेनिफिट होता है कि बीटीयूपी आपका जो रेवोल्यूशन का रीचेकिंग का फॉर्म होता है इसका जो फीस कम कर दिया था और गाइस आपकी कॉपी को उन्होंने दोबारा से ऑफिशियल साइट पर अपलोड भी कर दिया था। तो ऐसे में गाइस क्या होता है ना कि अगर आप सब धरना करते हो, प्रदर्शन करते हो, तो बोर्ड पे थोड़ा दबाव आता है क्योंकि रिजल्ट इतना ख़राब कैसे आ सकता है, उनके ऊपर भी तो ये, ये गाइस जिम्मेदारी उनकी भी तो है। अगर बच्चे कमज़ोर पढ़ने में हैं तो यहाँ पे कमज़ोर की बातें नहीं होती है गाइस। मेन यहाँ पे बोर्ड की जिम्मेदारी क्या है, बोर्ड क्या करा रहा है, कैसे रिजल्ट करा रहा है, क्या एग्जाम्स हो रहे हैं, क्या सिलेबस है, इसको भी ध्यान में रख के काम करना होता है। तो ऐसे में गाइस मोस्टली चांस है कि आपका जो रिजल्ट डिले जो सॉरी जो धरना प्रदर्शन हुआ था इसका बेनिफिट आपको मिल सकता है, आपके नंबर इस बार अच्छे आ सकते हैं। अब गाइस मेन मुद्दे पे अगर बात करें तो कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं, तो आपको गाइस बता दें अगर आपको एक से लेके पाँच नंबर तक बैक होगा तो मैं आपको डेफिनेटली कह सकता हूं कि आपका बैक क्लियर हो जाएगा। अगर गाइस यही दस नंबर तक बैक है तो गाइस बहुत कम चांस है कि आपका बैक क्लियर होगा। लेकिन एक से पाँच वालों के लिए खुशखबरी यही है गाइस कि आपके जो बैक हैं वो क्लियर होने तय हैं, क्योंकि इस बार बीटीयूपी को रिजल्ट अच्छा देना है ताकि उनको भी कूल बनना है कि हमने तो सही काम किया है, हमारे रिजल्ट तो सही आए हैं, ऐसा तो करना होगा। तो ऐसे में गाइस आपके रीचेकिंग के रिजल्ट में काफ़ी इजाफा हो सकता है, बेनिफिट्स हो सकते हैं गाइस। तो हमारे पास गाइस जो भी इन्फॉर्मेशन आ रहा है हम आपको इन्फॉर्म कर रहे हैं। इसके रिलेटेड गाइस मैं आपको कल एक एग्जामिनर एग्जामिनर से बात भी करूंगा और मैं आपको लाइव प्रूफ रिकॉर्डिंग के रिकॉर्डिंग भी पेश करूंगा, जिससे गाइस आपको पता चले कि आखिर में एग्जैक्टली हो क्या रहा है, बीटीयूपी कर क्या रहा है, रीचेकिंग की जो रीचेकिंग आपकी हो रही है किस प्रकार की जा रही है, क्या इजाफा नंबर्स में हो रहे हैं, कितने परसेंटेज हो रहे हैं, आपको डाटा एनालाइज करके मैं कल के रिकॉर्डिंग में प्ले करूंगा। तो गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस भी कर लेना गाइस। अगर आपको अपना रिजल्ट चेक करना है तो प्लीज़ एक बार से आप विजिट करना K V K K V K Jhabua dot O R G. Guys आपको सही से स्पेलिंग को मैच कर लेनी है, जे एच रहेगा, जे एच यहाँ पे। इसके बाद गाइस वेट, तो गाइस यहाँ पे आपको झाबुआ मतलब जे रहेगा, सॉरी जे रहेगा, एच रहेगा एंड गाइस ए रहेगा, बी रहेगा, यू रहेगा, ए रहेगा और उसके बाद डॉट ओ आर जी रहेगा। गाइस आपको सर्च करना होगा। इसके बाद आप यहाँ से अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं ताकि आपको अपना रिजल्ट पता चल पाए कि आपके जो गाइस रिजल्ट अभी अपडेट होने भी बाकी हैं, बहुत से बच्चों के एब्सेंट्स आ रहे हैं, तो ऐसा भी आ रहा है, तो आप भी अपने रिजल्ट को एक बार चेक अवश्य करें। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय, टेक केयर। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई क्वेश्चन से कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस भी कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।